हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सभी? स्वागत है आपका हमारे नए यूट्यूब चैनल पे Granpha village recipes Hindi में। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि हांडिया कैसे बनती है और कैसे पकाई जाती है। अब जैसा कि आप देख रहे हैं, यह है मिट्टी जो कि चिकनी मिट्टी होती है। इस चिकनी मिट्टी को पहले ऐसे गलाया जाता है और ये जो आपको दिख रहा है, ये हमने बनाया एक बड़ी handi और एक छोटी handi. ये इधर रॉ मटेरियल तैयार हुआ हुआ है और यह है रफ़ीक भाई जो कि सब चीज़ें बनाते हैं और बहुत ही अच्छे कारीगर हैं हांडियों के, मटकियों के। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये मिट्टी के चूल्हे हैं, ये भी कच्चे हैं, इनको बाद में पकाया जाएगा। इनके पकाने का हिसाब किताब भी आपको दिखाते हैं। ये सारा इनका रॉ मटेरियल है। ये यहाँ पे मिट्टी के घड़े बनाए जा रहे हैं। ये चिकनी मिट्टी को भैया जी साफ कर रहे हैं और ये है इनको पकाने का हिसाब किताब। बहुत बड़ा तंदूर, इसमें नीचे से आग लगाई जाती है और ऊपर मिट्टी के बर्तन रखकर पकाए जाते हैं, जिससे कि बर्तन ज़्यादा चल सकें। बहुत ही बड़ा लग रहा है हिसाब किताब भाई। अभी भैया चिकनी मिट्टी में से पत्थर और कंकड़ को अलग कर रहे हैं, जिससे कि बढ़िया क्वालिटी के घड़े और बर्तन बन सकें। ये अभी कच्चे हैं घड़े, इनको पकाया जाएगा, जिसके जैसा कि मैंने आपको दिखाया था अभी। और अगले video में मैं आपको बताऊंगा कि इसको यहाँ से लेने पकाने के बाद घर पे क्या बनाए, उसके अंदर पहले क्या बनाना चाहिए जिससे कि handi मजबूत हो जाए, टूटे नहीं। इसके लिए हमारा नेक्स्ट video देखना। ये सारा कच्चा रॉ मटेरियल है, ये सूखेगा फिर उसके बाद इसको पकाएंगे। ये मिट्टी की हांडियाँ अभी कच्ची है। रफ़ीक भाई से हमने बोला था कि थोड़ी मीडियम साइज़ की बनाना, पर इन्होंने बहुत बड़ी बना दी है इसको। मैं दिखाता हूँ आपको कितनी बड़ी है ये। इसमें कम से कम 30 से 40 लीटर पानी आ जाएगा। अभी हमारे किसी काम की आती है या नहीं आती है बताते हैं आप, और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Thanks for watching.